In the last video, we have seen leads क्या होती है और एक business के लिए, sales के लिए, lead कितने important होती है Now in this video, let's try to understand कि कितने types के अलग-अलग leads होती है और उनका meaning क्या होता है Old leads, अब यह ज़रूरी नहीं कि इन्होंने आपके product के related कोई inquiry की हो पर यह ऐसे लोग होते हैं जो आपके ideal customer के personा में एकदम feedback है Hot lead, यह ऐसे लोग होते हैं जो आपके product के लिए खुद से inquiry करते हैं अगर इनको आपकी advertise कई पर दिखती है, यह खुद ही जाके आपको call करते हैं ऐसी leads को आपको attention देना बहुत important है, हो सकता है, कुछ समय बाद इनका आपके product से interest कम हो जाए Information qualified lead, यह ऐसे लोग होते हैं जो अपने problems के solution धूण रहे हैं और यह directly आपके product में interest नहीं दिखाते हैं बट यह free की information ज़रूर लेना चाते हैं, अगर आपको ebook दे रहे हो तो ebook पड़ेंगे, अगर आपको webinar कर रहे हो तो उस webinar को यह ज़रूर रटेंड करेंगे Marketing qualified lead, यह information qualified lead से एक step आगे होते हैं और आप जो solution प्रोवाइट कर रहे हो जो product आप दे रहे हो उस product के related और जानकारी लेने के लिए यह लोग बहुत interested होते हैं Sales ready leads, यह ऐसे लोग होते हैं जो 90% आपके product खरीदने के लिए ready होते हैं अगर उनकी पास में उतना budget है, उनके पास authority है, उनको आपके product की lead है और वो जाधा time तक अपने problem को unsolved नहीं रख सकते तो ऐसे लोग आपके product को तूरंद खरीद लेते Sales qualified lead, and finally यह ऐसे लोग होते हैं जो आपको पैसे देने के लिए तयार होते हैं Generally, इन्हें hot lead भी माना जाता है और आपका सबसे दादा focus इनी leads पे होना चाहिए So this is all about leads, there are 7 types of leads और हर एक का अलग-अलग meaning होता है So share this video with all the business owners, entrepreneurs and all the sales person out there, save this video for later and don't forget to follow us